नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Arup और आप देख रहे हैं ever art YouTube channel. इस वीडियो पे मैं एक still life drawing करूंगा और इसके लिए मैं जो चीज़ इस्तेमाल करूंगा वो है एक सॉफ्ट charcoal pencil, एक इरेजर जो है टॉम्बो मोनोजीरो इरेजर और एक टिश्यू पेपर। तो आप देख सकते हैं मैं कैसे इसको ड्रॉ करती हूँ। और आप अगर इस चैनल पे नया हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करने के बाद ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि ऑल नोटिफिकेशंस आपको जल्द से जल्द मिल जाए। यहाँ पे मैं तो कुछ grapes कर दे रहा हूँ और ये जो बास्केट लिया है छोटा सा, उसके ऊपर मैं इसको रख देती हूँ। बहुत ही सिंपल सा drawing है और एक पुराना जो drawing है मेरा मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा और उसका ही ये एक एक्सटेंशन है, उस पे ये grapes नहीं था। और अभी मैं यहाँ पे एक ग्लास ड्रॉ करके दे रहा हूँ आपको, आप देखिए कि कैसे इसको ड्रॉ करते हैं। बहुत ही आसान है इसका drawing. और यहाँ पे ये जो पोर्शन मैं कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं वाइट गैप छोड़ने वाला हूँ, तो इसलिए इसको मैं ऐसे दे रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर वीडियो पे क्या करते हैं कि white pencil या फिर वाइटनर इस्तेमाल कर देते हैं, लेकिन मैं वो नहीं चाहता। मैं टोटली पेंसिल से ही इसको करना चाहती हूँ। तो ये ग्लास का इस पोर्शन को मैं डार्क कर दिया। ये just light and dark effect के लिए नहीं है क्योंकि लाइट में लेफ्ट साइड से आ रहा है, ये कंसीडर करूँगा, तो मैं इसको जस्ट शेडिंग पर्पस के लिए नहीं इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसका कलर ही ब्लैक है। और ये जो सॉफ्ट charcoal में पेंसिल मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये आपके पास अगर नहीं है तो आप कोई भी ग्राफाइट पेंसिल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ज़्यादा अच्छा डार्क होता है, इसलिए मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि पहले वाला जो वीडियो था उस पर मैं charcoal pencil इस्तेमाल नहीं किया था, वो 10B pencil से ही किया था। और लेफ़्ट साइड से लाइट आ रहा है, इसलिए मैं इसको लेफ़्ट साइड पे थोड़ा ज़्यादा लाइट कर दिया। तो इस bottle पे सेट कर रहा हूँ मैं अभी, और आप देख सकते हैं वो जो वाइट पोर्शन करने के लिए मैं ड्रॉ किया था, इसके अलावा और एक मैं वाइट पोर्शन ड्रॉ किया, तो उसको भी आप ड्रॉ करके कर सकते हैं।
आप अगर ज़्यादा सीनियर हैं तो उसको ड्रॉ करने का ही ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट शेडिंग करके करने के समय आप उसको कर लीजिएगा। और इसको मैं ज़्यादा डार्क कर रहा हूँ इसलिए ही मैं जस्ट ये पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि आसानी से ये डार्क हो जाता है। और आप 10B pencil अगर इस्तेमाल करते हैं तो इतना ज़्यादा डार्क नहीं होगा। और इस पोर्शन को मैं ज़्यादा डार्क नहीं करूँगा क्योंकि दोनों पोर्शन को मेरे को सेपरेट करके रखना है। और आप देख सकते हैं कैसे मैं grapes को करूँगा, क्योंकि उसको फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा, तो इसलिए मैं इस वीडियो को अलग से बनाया हूँ इस पार्ट को। तो लेफ्ट साइड पे ऐसे करके आप डार्क कीजिए और बीच पे और टॉप पोर्शन पे एक थोड़ा सा छोटा छोटा वाइट पोर्शन छोड़ देंगे, जस्ट ऐसे करके। और ज़्यादा डार्क करेंगे आउटसाइड वाला जो हिस्सा है उस पे। तो आप ऐसे करके एक एक जो grapes हैं उसको कर लीजिएगा। ये बहुत ही आसान है, सिंपल सा और 3D look भी दे रहा है। देख लेते हैं और एक, क्योंकि उस पर बहुत सारा जो grapes है उस पर काम आ जाएंगे। तो आप स्टेप को जस्ट फॉलो कीजिए। 3 पोर्शन में छोड़ा और उसके बाद इस पोर्शन पे मैं डार्क कर रहा हूँ। तो ऐसे करके एक एक grapes को आप आसानी से कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसको कैसे किया मैंने। ओके, तो इस वो सेट को ही मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूँगा अभी। देख सकते हैं थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट करूँगा क्योंकि हर एक जो ग्रेप है ये डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे है, तो मेरे को सेट भी डिफरेंट करना पड़ेंगे क्योंकि लाइट एंड डार्क इफेक्ट को ध्यान में रख कर करना होगा। और लेफ्ट साइड से क्योंकि लाइट आ रहा है तो शेड वहाँ पे ही पड़ेंगे, मैं जहाँ पे कर रहा हूँ आप देख सकते हैं। और ये जो बास्केट है स्मॉल बास्केट, तो इसका शेड मैं ऐसे करके कर रहा हूँ। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया मैंने। आप YouTube का डिफ़ॉल्ट जो स्पीड चेंजर सेक्शन है वहाँ पे जाके स्पीड चेंज करके भी देख सकते हैं कैसे इसको करते हैं। और इसको थोड़ा ज़्यादा डार्क करूँगा मैं अभी।
तो हर एक grapes को आप कीजिए ऐसे करके। मैंने ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया इस पोर्शन को क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएंगे। आप जस्ट शेड को इस्तेमाल कीजिए, मैंने जो पहले दिखाया था उस शेड को ही इस्तेमाल कर दीजिए। और बीच वाला जो हिस्सा है उस पर सिंगल सिंगल किया था मैंने, और यहाँ पे तो बहुत सारा है, तो बीच वाला जो हिस्सा है उसको ज़्यादा डार्क कर दीजिए क्योंकि वहाँ पे तो लाइट नहीं आ रहा है, उस पोर्शन थोड़ा अंदर की तरफ है, तो वहाँ पे लाइट जैसे कि नहीं आ रहा है तो डार्क तो होगा ही। और अभी इसका शेडिंग मैं राइट साइड कर रहा हूँ क्योंकि मैं पहले ही बताया कि लेफ्ट साइड से लाइट आ रहा है, तो इसका शैडो भी बन गया। और एक टिश्यू पेपर मैं ले लिया यहाँ पे एक शैडो करने के लिए, तो मैं यहाँ से डार्क शेड को लेकर यहाँ पे दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे को पेंसिल इस्तेमाल करने का ही कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, मैं जस्ट शेड को वहाँ से ले रहा हूँ और यहाँ पे दे रहा हूँ। तो ये bottle बन गया, bottle का जो शैडो है। और ये बहुत ही आसान तरीका है, मैं बहुत सारे वीडियो पे इसको इस्तेमाल भी किया हूँ। तो इस वीडियो आपको अगर अच्छा लगा तो आप दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए इस वीडियो को। और कोई भी डाउट है आपका अगर तो आप कमेंट सेक्शन पे मेरे को बता सकते हैं और ईमेल भी कर सकते हैं। मेरा ईमेल अबाउट सेक्शन पे है चैनल का। और इस पोर्शन पे मैं और थोड़ा काम कर रहा हूँ क्योंकि इस पोर्शन पे लाइट थोड़ा कम आ रहा है, तो इसको डार्क कर दिया। ये एक इरेजर है जो कि है टॉम्बो मोनोजीरो इरेजर। ये इरेजर बहुत ही महंगा ही है, तो ये आपके पास अगर नहीं है तो आप just simple non dust eraser इस्तेमाल करके भी इसको कर सकते हैं। नॉन डस्ट या फिर कोई भी इरेजर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे ये जो चीज़ मैं इस्तेमाल किया इस सारे चीज़ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। वो लिंक आपको अमेज़न पे रिडायरेक्ट कर देंगे। ठीक है, इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching. और रिसेंटली uploaded video पे क्लिक करके आप रिसेंट वीडियो को देख सकते हैं। और ये मेरा सजेशन सेक्शन है। Thank you.